नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पे आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम मिल रहे हैं एक और नए टॉपिक के साथ। class-8 का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, जिसका नाम है संसाधन, मीन्स Resources। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि संसाधन होते क्या हैं, उनके प्रकार क्या है और वो हमारे लिए किस प्रकार से जो है वो इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Resources यानी कि संसाधन होते क्या हैं। तो मोस्टली संसाधन उन चीज़ों को बोला जाता है जो मानव की मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करता है। ये हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि मानव की जो पदार्थ ज़रूरतें पूरी करता है उसी को हम क्या बोल देते हैं, संसाधन बोल देते हैं। तो हम इसमें नोट डाउन कर सकते हैं कि मानव की मानवीय ज़रूरतों को पूरा करने वाली वस्तुएँ, वस्तुएँ, वस्तुएँ या पदार्थ क्या कहलाते हैं, पदार्थ संसाधन कहलाते हैं, संसाधन कहलाते हैं। यानी कि दोस्तों ह्यूमन की जो नीड्स होती हैं उनको जो चीज़ फुलफिल करती है उसी को हम बोल देते हैं Resources। हम क्लास टेंथ की geography में फर्स्ट चैप्टर इसमें हम डीपली पढ़ेंगे कि किस प्रकार से कोई रिसोर्स हमारे लिए उपयोगी होता है। तो हम विस्तृत क्लास से उसमें पढ़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन यहाँ पे भी ये जानने की कोशिश करेंगे कि जो संसाधन है उनके प्रकारों के बारे में यहाँ पे हम डिटेल से पढ़ेंगे। तो हमने बात करी कि मानवीय ज़रूरतें कौन-कौन सी हैं, खाना पीना रहना और भी उसकी जो भौतिक सुख सुविधाएँ हैं उन चीज़ों को जो चीज़ ज़रूरत जो पदार्थ पूरा करता है उसी को हम बोल देते हैं संसाधन है। तो संसाधन में हम ऐसे लिख सकते हैं क्या कि संसाधन एक तो उसका उपयोग हो, हमारे लिए जो चीज़ उपयोगी होगी वही हमारे लिए क्या होगी, संसाधन होगी। दूसरी चीज़, किसी भी संसाधन बनने के लिए उसका क्या होता है, मूल्य निर्धारित होता है। यदि किसी भी पदार्थ का, किसी भी वस्तु का मूल्य नहीं है हमारे लिए तो वो क्या हमारे लिए उपयोगी नहीं है क्या? दोस्तों ऐसा नहीं है, लेकिन एक हद तक है भी। जैसे एयर है, वायु हो गई, वायु, जल, ये चीज़ें हमें क्या मिलती हैं, इन्वायरमेंट से फ्री में मिलती हैं। लेकिन फिर भी आजकल आप देखते हो एयर वायु जो है उसमें कुछ मूल्य ऐड हो गया और वो हमारी ज़रूरतों को क्या करता है, पूरा करता है। तो इसीलिए कोई भी चीज़ हमारे लिए उपयोगी होना ज़रूरी है, उसका एक मूल्य होना ज़रूरी है। इसीलिए हमारे अ, कोई भी पदार्थ तभी हमारे लिए संसाधन बनता है जब वो हमारी ज़रूरतों को पूरा करता है। तभी तो कहा जाता है कि संसाधन होते नहीं, बनाए जाते हैं। तो संसाधन तो कोई नहीं है, कोई भी चीज़ को हम क्या करते हैं, जैसे पहले जब तक इंसान की समझ डेवलप नहीं हो पाई थी, इससे पहले जो सोना था वो एकमात्र पदार्थ ही था। जब हमने उसकी गुणवत्ता को देखा, कंसीडर किया, उसके बाद में हमने उसका क्या कर लिया, आभूषण बना लिया। आज उसमें कुछ मूल्य ऐड करके वो हमारी ज़रूरतों को पूरा कर रहा है। किसमें, आभूषणों में, ज्वेलरी वगैरह बनाने लग गए, तो क्या हो गया, वो उपयोग में आने लग गया, तभी वो क्या बन गया, एक संसाधन बन गया। अब एक नई लाइन और लिख लो कि संसाधन होते नहीं हैं, संसाधन होते नहीं बनाए जाते हैं। अब दोस्तों कोई भी चीज़ होती है ना दोस्तों, हमारी इन्वायरमेंट में, हमारी प्रकृति में बहुत सी चीज़ें हैं जो हमारे लिए उपयोगी नहीं हैं, लेकिन वो एग्जिस्ट करती हैं। और जिस दिन हमने उनका उपयोग करना चालू कर दिया, उसी दिन से वो क्या हमारे लिए क्या हो जाएंगी, रिसोर्स हो जाएंगी। तो मोस्टली संसाधन जो हैं, संसाधन दो प्रकार के होते हैं। पहला हो गया प्राकृतिक, प्राकृतिक संसाधन और दूसरा हो गया मानवीय। प्राकृतिक संसाधन वे होते हैं जो हमें फ्री में क्या करती है, प्रकृति प्रदान करती है, हमें प्रकृति दे देती है। मानवीय कौन से होते हैं, जो मानव डेवलप करता है। मानव अपने आप में एक संसाधन है। मानव को जब एजुकेट कर देते हैं उसको मेंटली और फिजिकली, तो वो अपने आप में क्या है, सोसाइटी के लिए एक संसाधन का काम करता है। तो जो एक्टिविटीज़ प्राकृतिक प्रकृति हमें फ्री में देता है उसको तो बोल देते हैं प्राकृतिक संसाधन, और जो मानव एक्टिविटी करके कुछ ना कुछ उपयोगी हमारे लिए करता है तो हम उसको बोल देते हैं मानवीय संसाधन। तो दोस्तों ये हो गया संसाधन का पोर्शन। अब बात करते हैं हम संसाधनों के प्रकारों की, कि संसाधनों के कितने प्रकार होते हैं।
तो यहाँ पे हम बात करेंगे उसके तीन चार प्रकार हैं और उनको हम यहाँ पे देखने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करें उपयोग के आधार पे, यानी कि संसाधनों के उपयोग किस के आधार पे हम उसको डिवाइड करते हैं दो प्रकार से, कि संसाधन को उपयोग कर रहे हैं किस प्रकार से हम उपयोग कर रहे हैं। फिर बात करेंगे उत्पत्ति के आधार पे, तीसरा है उद्देश्य के आधार पे, चौथा है स्वामित्व के आधार पे। तो सबसे पहले हम बात करें कि कोई भी संसाधन होता है हम उसको किस प्रकार से उपयोग कर सकते हैं। तो इसके दो प्रकार हैं, नवीनीकरण या अनवीनीकरण। नवीनीकरण क्या होता है, यानी कि ऐसे संसाधन जो उनका बार-बार में उपयोग किया जा सकता है। कुछ ऐसे संसाधन हैं जिनका हम एक बार यूज कर लिया उसके बाद में फिर से यूज कर सकते हैं, उनको हम बोलते हैं नवीनीकरण संसाधन। इनका जो है ये कभी ख़त्म नहीं होते, यानी कि ऐसे संसाधन जो कभी ख़त्म नहीं होंगे, ऐसे संसाधन कौन से होते हैं, नवीनीकरण संसाधन कहलाते हैं। और जो भविष्य में या धीरे-धीरे ख़त्म होते जा रहे हैं उनको बोलते हैं अनवीनीकरण संसाधन। जैसे नवीनीकरण में है सौर ऊर्जा, कभी ख़त्म नहीं होगी, जब तक सूर्य रहेगा तब तक ऊर्जा मिलती रहेगी। पवन ऊर्जा, भाई पवन चलती रहेगी पृथ्वी के ऊपर जब तक जीवन है तो तब ख़त्म ही नहीं होगी। भूतापीय ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा भी कभी ख़त्म नहीं होगी। इसके अलावा भी दो तीन और हैं, उनको भी हम यहाँ पे देखते हैं। अनवीनीकरण जो है संसाधन वो कौन से होते हैं, तो वे संसाधन ऐसे होते हैं जो ख़त्म होते आ रहे हैं और सीमित संसाधन हैं। जैसे इसमें बात करें हम कोयला, खनिज और पेट्रोलियम वगैरह, तो इसमें आप लिख सकते हो यहाँ पे कि भाई एक तो हो गया खनिज, सोना वगैरह है, ये ख़त्म ही हो जाएगा, हम निकालते ही रहेंगे तो इसको। फिर तेल है, इसका एक बार यूज़ कर लिया हमने तो वो ख़त्म ही हो जाएगा। तेल हो गया, पेट्रोल वगैरह हो गया। तो जितने भी प्राकृतिक संसाधन हैं जो हम खनन करके प्राप्त करते हैं वो सभी किस में आएंगे, अनवीनीकरण संसाधन में आएंगे। इसके अलावा हम बात करें कि उत्पत्ति के आधार पे कौन से होते हैं, तो मोस्टली इसमें दो प्रकार के संसाधन देखने को मिलते हैं, एक होता है जैविक और दूसरा होता है अजैविक। जैविक बोले तो जिनमें जीवन संभव होता है, यानी कि जीव, यानी कि यानी कि वो संसाधन होते हैं वो जिनमें क्या होता है, सजीव, जैसे जीव जंतु है, वेजिटेशन है, जितने भी पृथ्वी के ऊपर जैविक पदार्थ होते हैं जिनमें क्या जो जी पा रहे हैं, ठीक है, वो पदार्थ किस में आएंगे, जैविक में। अजैविक पदार्थ कौन से होते हैं, संसाधन कौन से होते हैं, तो उनमें क्या है, निर्जीव वस्तुएं जितनी भी हैं पृथ्वी के ऊपर, निर्जीव पत्थर चट्टानें जितनी भी हैं, संसाधन वगैरह खनिज, तो वो सारे किस में आएंगे, अजैविक संसाधनों के अंदर आएंगे। वहीं बात करें हम उद्देश्य के आधार पे, तो ये भी तीन प्रकार से डिवाइड है, ऊर्जा संसाधन, कच्चे संसाधन और एडिबल संसाधन।
तो सबसे पहले हम बात करें ऊर्जा संसाधन की, तो ऊर्जा संसाधन भी दो प्रकार के होते हैं, समाप्त होने वाले और असमाप्त होने वाले। तो उन्हीं में हम बात करेंगे जो समाप्त है, जो ख़त्म हो सकते हैं, उनकी भविष्य में संभावनाएं हैं कि वो भविष्य में क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। तो ऐसे हैं कोल, खनिज तेल। भाई हम इनका उपयोग करते ही रहेंगे, करते ही रहेंगे, तो एक दिन तो ऐसा आएगा कि ये ख़त्म हो जाएंगे। वहीं पे बात करें असमाप्त पे कि जो भविष्य में कभी ख़त्म नहीं होंगे, वो तो क्या है, नेचुरल है और ख़त्म होंगे भी नहीं। तो ऐसे हैं जैसे वायु है, जल है, तो ये इस प्रकार के संसाधन हैं जो कभी ख़त्म नहीं हो सकते। वहीं बात करें हम कि नेचर में कुछ ऐसे संसाधन हैं जो कच्चे होते हैं, बाद में हम उनको यूटिलाइज करके पक्के संसाधन बना लेते हैं। तो कच्चे संसाधनों में हम बेसिकली जैसे खनिज होते हैं, पहले वो हमारी अर्थ के अंदर होते हैं, फिर उनको हम क्या करते हैं, माइनिंग करके बाहर निकाल लेते हैं। माइनिंग करने के बाद हम उनसे विभिन्न प्रकार की जो नीड्स की चीज़ें होती हैं वो हम बना लेते हैं। तो खनिज हो गए, जैसे कोई भी चीज़ देख लो आप, मिनरल्स जितने भी हैं, जैसे लोहा है, सोना है, जितने भी लोहा, मैग्नीज, मैग्नीज हो गया, सोना हो गया, तो ये क्या है, खनिज पदार्थ। ये कच्चे होते हैं लेकिन बाहर जैसे लोह अयस्क बोलते हैं इसको, स्टार्टिंग में क्या बोलेंगे, लोह अयस्क। तो ये क्या है, कच्चे संसाधन होते हैं। बाद में हम इनको क्या कर लेते हैं, पक्के संसाधनों के रूप में बना लेते हैं। फिर बात करें हम वनस्पति, तो वनस्पति देख आप दोस्तों देखते हो कि लकड़ियाँ वगैरह होती हैं, जैसे हमने पेड़ काटा तब तक तो वो पेड़ ही है, फिर काट के उसका फर्नीचर बना लिया तो वो पक्का संसाधन हो गया। तो ये कच्चे संसाधन होते हैं। जैसे वन है जितने भी, उनको काट कर हम किसी भी प्रकार का आवश्यक चीज़ें हम उससे प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। जैसे बेड बना लिया, बैट बॉल के लिए हमने बैट बना लिया, ठीक है, खाट बना ली। तो विभिन्न प्रकार की जो आइटम हम बनाते हैं वो क्या है, वनस्पति से बना लेते हैं। जीव जंतु हैं, इसमें जितने भी जीव जंतु पृथ्वी के ऊपर रहते हैं वो सारे के सारे जीव जंतुओं में आएंगे, ठीक है। जैसे जीव जंतु जीव जंतु ही रहता है, वो विचरण वगैरह करता है, लेकिन हमारे लिए यूज़ कब होता है, जब हम हम उनसे क्या कर लेते हैं, ऊन प्राप्त कर लेते हैं, चमड़ा प्राप्त कर लेते हैं, दूध प्राप्त कर लेते हैं। तो वो सारे क्या हैं, कच्चे संसाधन के रूप में काम करते हैं। और जब हम उनसे किसी प्रकार का मूल्य ऐड कर देते हैं तो वो हमारे लिए क्या बन जाते हैं, संसाधन बन जाते हैं। वहीं पे बात करें हम एडिबल संसाधन कौन से होते हैं, तो दोस्तों जैसे नमक है, वनस्पति है, और जितने भी जीव वाइल्ड लाइफ जो भी है यहाँ पे पाई जाती है वो सारे किस में शामिल होंगे, एडिबल संसाधनों में शामिल होंगे। वहीं बात करें हम स्वामित्व के आधार पे, तो इसके भी तीन प्रकार हैं।
मुख्यतः यानी कि किसी भी संसाधन के ऊपर स्वामित्व किसका होगा, ओनरशिप किसकी होगी। तो ओनरशिप के अकॉर्डिंग, बेसिस ऑन ओनरशिप के, तो हम इसमें बांटते हैं तीन प्रकार में। पहला है व्यक्तिगत, कोई भी चीज़ व्यक्ति ओन करता है, जैसे व्यक्ति के मकान हो गए, खेत हो गए, बिल्डिंग्स हो गई, तो वो क्या है, खुद ओन करता है, उसका मालिक कौन है, वो खुद है, स्वयं है। वहीं पे बात करें हम राष्ट्रीय, जो जितनी भी संपत्ति देश की होती है उसको हम क्या कंसीडर करते हैं, उसको बोलेंगे हम राष्ट्रीय ओनरशिप, कि भाई ये हमारी क्या है, देश की धरोहर है, उसको हम क्या बोलते हैं, राष्ट्रीय संसाधन बोलते हैं। ठीक है, जैसे हिमालय पहाड़ है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, उन पे जितने भी संसाधन हैं वो किसके हैं, वो देश के हैं, तो वो कौन से हो गए, राष्ट्रीय। अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय जो संसाधन होते हैं उनके ऊपर पूरी पृथ्वी का, पूरे लोगों का अधिकार होता है। सपोज दैट अंटार्कटिका महाद्वीप है, आर्कटिक महाद्वीप है, और जितने भी जैसे ओशियन महासागर हैं, तो महासागरों के ऊपर किसी व्यक्ति का, किसी देश का अधिकार नहीं है, और पूरी पृथ्वी के लोगों का ये अधिकार वहाँ पे है। ठीक है, तो मोस्टली स्वामित्व के आधार पे भी तीन प्रकार हैं इसके, व्यक्तिगत, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय। तो दोस्तों मुख्यतः ये हमारे संसाधनों के प्रकार हैं। आगे की क्लासों में हम इनको विस्तार से देखने की कोशिश करेंगे। अब इसके बाद में दोस्तों एक चीज़ और आती है, सतत पोषणीय, सतत पोषणीय विकास। अब वो क्या होता है, तो दोस्तों हम दिन ब दिन क्या करते हैं, हमारी ज़रूरतें इतनी होती जा रही हैं दिन ब दिन कि वो हम वो कंट्रोल नहीं हो रही। तो हमने क्या किया, प्रकृति को एक बार लिख लेता हूँ मैं दोस्तों, सतत पोषणीय विकास। अब हम दोस्तों दिन ब दिन क्या करेंगे, तेल निकाल रहे हैं, हमारी ज़रूरतें इतनी बढ़ गई कि कितनी साधन हमारी पृथ्वी के ऊपर रहने लग गए, चलने लग गए ट्रांसपोर्ट के लिए। ठीक है, तो उनकी ज़रूरतों के लिए हमारे संसाधन जो हैं दिन ब दिन कम पड़ते जा रहे हैं, और हम अनैतिक तरीके से इतने जो है माइनिंग कर रहे हैं कि भविष्य की पीढ़ियों के लिए कुछ बचेगा ही नहीं। तो ये क्या है, चिंता का विषय है कि जो संसाधन है वो लिमिटेड है और हम उनका दुरुपयोग करते जा रहे हैं। तो क्या ऐसा विकास होना चाहिए कि हम भी ऐसे संसाधनों को उपयोग कर लें और भविष्य की पीढ़ी भी उनका क्या कर ले, उपयोग कर ले, वो और किसी प्रकार का जो है पर्यावरणीय ह्रास नहीं होना चाहिए, यानी कि प्रकृति को भी नुकसान नहीं होना चाहिए, भविष्य की पीढ़ियों के लिए बच जाए और हम भी उतना ही यूज़ करें जितना हमें क्या है ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, हम ऐसा नहीं है कि ज़रूरत से ज़्यादा जो है वो उत्खनन वगैरह करें और प्रकृति को नुकसान पहुंचाएं। तो ऐसे विकास से ही तात्पर्य क्या है, इसको लिख सकते हो आप कि भविष्य की पीढ़ियों को ध्यान में रखकर किया जाने वाला विकास विकास सतत पोषणीय पोषणीय विकास कहलाता है। यानी कि दोस्तों ऐसा विकास जिसमें किसी भी भविष्य की पीढ़ी को ध्यान में रखा जाएगा और ऐसा नहीं होता कि हम भरपूर रूप से प्रकृति को नुकसान पहुंचा रहे, हमारी ज़रूरतें पूरी हो जाएं, भविष्य की पीढ़ियों की हमें कोई चिंता ही नहीं है। तो हम संसाधनों का उपयोग उतना ही उपयोग करेंगे कि किसी प्रकार का प्रकृति को भी नुकसान नहीं होगा और भविष्य की पीढ़ियों के लिए भी वो चीज़ें क्या रहेंगी, संचित रूप से रहने वाली है। तो उसी को हम बोलते हैं सतत पोषणीय विकास। सतत का तात्पर्य जो है वो भविष्य की पीढ़ियों से ही लिया जाता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा चैप्टर था class-8 का फर्स्ट चैप्टर था Resources, ये यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसके बाद में हम देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।